प्रश्न है कि मंत्र दिक्षा लेने से जीवन में परिवर्तन किस प्रकार होता है? पुज बापुजी का उत्तर है मंत्र दिक्षा का अर्थ है कि हमारी दिशा बदले हमारा सोचने का धंग बदले मंत्र दिक्षा मिलते ही छो मंत्र हो जाएगा ऐसा नहीं है मंत्र दिक्षा मिलने से आपको धड़ाक धूम होके बस धेर अशर्फियां गिर जाएंगे नहीं मंत्र दिक्षा लेने से तुरंत ही आपके रोग भाग जाएंगे आपका दुख भाग जाएगा आपके पाप भाग जाएंगे आपको भगवान मिल जाएंगे ऐसा नहीं बलकि मंत्र दिक्षा लेने से दिशा बदलेगे बेवकूफी बदलने के बाद सारा बदला हुआ प्रतीत होगा अज्यान मिटता चला जाएगा रस बढ़ता चला जाएगा जियों जियों भोजन करते हैं त्यों त्यों भूख मिटती जाती है पुष्टी आती जाती है ऐसे ही मंत्र का ध्यान का भ्यास करते करते सुख की भूख मिटती जाएगी सुख भीतर प्रकट होता जाएगा और जो भीतर सुख हुआ तो बाहर किस बात का दुख इससे बड़ा लाव और हो क्या सकता है छूमंतर करके लौटरी से जो रातो रात मालदार होते हैं वे भी अशान्त हैं और जो रातो रात कंगाल होते हैं वे भी अशान्त है हम तो चाहते हैं कि तुम्हारा जिसके साथ सच्चा संबंद है उस सत्य सुरूप परमात्ना में तुम्हारी प्रेती हो जाए उस सत्य सुरूप का तुम्हें बूध हो जाए आनन ला जाए तो असत्य परिस्तितियों का आकरशन ही न रहे यह मित्या संसार तुम्हारे लिए खेल हो जाए खिलोना हो जाए मुक्ति और स्वर्ग भी तुम्हारे लिए नन्हे हो जाए ऐसे आत्म स्वर्ग का द्वार तुम खोल दो बस मंत्र बड़ी मदद करता है मन बुद्धी को बदलने में और मन बुद्धी बदल गए तो महाराज शरीर के कण तो वैसे भी सात्विक हो ही जाते है और शरीर के कण सात्विक होए तो रोग दूर रहते है सुमती के प्रभाव से रोजी रोटी में बरकत आती है अब यश दूर होता है यश तो बढ़ता है किन्तो यश का अभिमान नहीं होता भगवान की कथा और भगवान का दैविक कारे प्यारा लगने लगता है इस प्रकार के तैतिस से भी अधिक फायदे होते हैं दूसरा प्रश्न है कि पापी और पुन्यात्मा मनुष्य की पहचान क्या है पापी मनुष्य की पहचान है कि आत्मा का खयाल नहीं नश्वर शरीर के भोग विलास में जीवन को खपा दे जीवन की शाम होने के पहले जीवन दाता को पाने का पता नव पाए कि यह हुए गलत निर्णे, गलत आकर्शन, गलत कर्म का पश्चाताप नहीं करे और जीवन भर उसी में लगा रहे यह पापी मनुष्य की पहचान है आत्म शक्ती का अंतर की प्रेरणा का नश्वर शरीर के लिए उसके एश के लिए खर्च करना यह पापी मनुष्य की पहचान है और शाश्वत आत्मा के लिए शरीर का उप्योग करना यह पुन्यात्मा मनुष्य की पहचान है भाई शरीर है तो चलो इससे ज्ञान ध्यान होगा इसलिए इससे जरा खिला दिया ऐसा नहीं कि एश आराम चाहिए सुविधा चाहिए सुविधा लेने में जो पढ़ता है वह आत्मा का उप्योग करके शरीर को महत्व देता है और जो भगवान की तरफ चलता है वह शरीर का उप्योग करके भगवत भाव भगवत ज्ञान को महत्व देता है सही कर्म क्या है? सही निर्णे क्या है? आत्मा की उन्नति, आत्मा की प्राप्ति और देह उसका साधन है, यह सही निर्णे है और इसके अनरूप कर्म सही कर्म है देहें कई मिली और कई चली गई फिर भी जो नहीं जाता उस अंतर्यामी परमात्मा को पहचानने की द्रिष्टी आये तो यह पुन्यात्मा की द्रिष्टी है और देह की सुक सुविधाओं में अपने को गरकाब करते रहना दुशकर्म दुराचार में लगे रहना यह पापी चित्त की पहचान है हुआ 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 हुआ